नमस्कार। तो बच्चों, हमारी आज की क्लास में हम कुछ ऐसे visheshan shabd, विशेषण जिन्हें इंग्लिश में बोला जाता है एडजेक्टिव्स, तो हम कुछ ऐसे visheshan shabd adjective words Hindi और इंग्लिश में सीखेंगे जिनका यूज हम अक्सर अपनी डेली लाइफ में करते हैं। और इन शब्दों को, इन वर्ड्स को आप अपने इंग्लिश और हिंदी के काफी टॉपिक्स में यूज भी करते होंगे, जैसे आर्टिकल राइटिंग में या पत्र लेखन, लेटर राइटिंग में, निबंध, कहानी लेखन, इन सब में आप इन शब्दों को काफी यूज करते होंगे। लेकिन इससे पहले अगर आप यह समझना चाहते हैं कि विशेषण यानी एडजेक्टिव्स होते क्या हैं, तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके विशेषण की वीडियो में लिंक प्रेस कीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो चलिए अब हम कुछ एडजेक्टिव्स यानी विशेषण शब्दों को सीखते हैं। तो सबसे पहला हमारा हिंदी में शब्द है सुंदर, और सुंदर को बच्चों हम इंग्लिश में बोलते हैं ब्यूटीफुल। ठीक है, सुंदर, ब्यूटीफुल। जैसे मेरी माताजी बहुत सुंदर है, तो my mother is very beautiful. Okay, हमारा दूसरा हिंदी में शब्द है हंसमुख, और हंसमुख को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? चीयरफुल। वह बहुत हंसमुख लड़की है, she is very cheerful girl, या वह बहुत हंसमुख लड़का है, he is very cheerful boy. ठीक है, हमारा तीसरा शब्द है चालाक, और चालाक को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? क्लेवर। अगला हमारा शब्द है जिज्ञासु। जिज्ञासु क्या होता है बच्चों? जिन्हें हर चीज जानने की इच्छा रहती है, जो इच्छुक होते हैं कि हाय मुझे यह भी पता करना है, मुझे यह भी पता करना है, तो उन्हें क्या बोला जाता है? जिज्ञासु। और जिज्ञासु को इंग्लिश में बोलते हैं क्यूरियस। क्या बोलते हैं? क्यूरियस। एक बार फिर से बोलिए, curious, C U R I O U S. ठीक है, जिज्ञासु और इंग्लिश में हो गया क्यूरियस। हमारा अगला शब्द है खतरनाक, और खतरनाक को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? डेंजरस। जैसे आप कभी-कभी जाते होंगे और रास्ते में अगर बिजली का आपको खंबा दिखता होगा तो उसमें ऊपर लिखा होता है खतरनाक और नीचे इंग्लिश में लिखा होता है डेंजरस, है ना। हमारा अगला हिंदी का अगला हमारा हिंदी का शब्द है शांत, और शांत को इंग्लिश में क्या बोला जाता है? क्वाइट। बहुत से बच्चे से बोलते हैं क्वाइट, बच्चों यह गलत है, इसका सही प्रोनाउंसिएशन क्या होता है? क्वाइट। एक बार मेरे साथ फिर से बोलिए, क्वाइट। जैसे मैम कभी-कभी क्लास में बोलती होगी, स्टूडेंट्स कीप क्वाइट, है ना? तो क्वाइट को हम हिंदी में क्या बोलते हैं? शांत। ठीक है? और हमारा आज का आखिरी visheshan shabd है महंगा। और महंगा को इंग्लिश में क्या बोलते हैं? एक्सपेंसिव। महंगा, एक्सपेंसिव। ठीक है बच्चों, तो यह कुछ हमारे हिंदी और उनके इंग्लिश के adjective words थे। आप इन वर्ड्स को कहीं पर नोट कर लीजिए और इनको आप अपनी डेली लाइफ में यूज कीजिए।